नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो में बात करने वाले हैं Mahajan Commission Report के बारे में, जो कि रिलेट करता है महाराष्ट्र और कर्नाटका का जो border dispute है उससे रिलेटेड। तो मैं आपको इस वीडियो में तो बताऊंगा ही कि ये सारी चीजें हैं क्या, प्रॉब्लम्स कब से स्टार्ट होती हैं, बैकग्राउंड क्या है, लेकिन उसके पहले यहाँ पर एग्जैक्टली जो इसकी लोकेशंस वगैरह है मैं आपको दिखा देता हूँ। इसलिए यहाँ पर थोड़ा जूम आउट करेंगे और जाएंगे सदर्न इंडिया में। यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हो ये है आपका कर्नाटका, और कर्नाटका के साथ जो स्टेट शेयर्स करते हैं अपनी बॉर्डर वो है आपका गोवा, महाराष्ट्र, वेस्टर्न साइड में, ईस्टर्न साइड में तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, और नीचे आप देख सकते हो तमिलनाडु और केरला। तो यहाँ पर जो कर्नाटका का कैपिटल है वो है आपका बेंगलुरु। एग्जैक्टली ये सारी चीजें आपको अगेन पता होनी चाहिए, क्योंकि एक बार तो यूपीएससी में क्वेश्चन आया था कि न्यू दिल्ली से जो लॉन्गिट्यूड है उसके नजदीक कौन सा सिटी आपको मिलेगा, तो उसका राइट आंसर बेंगलुरु था, क्योंकि एग्जैक्टली अगर आप देखोगे न्यू दिल्ली और बेंगलुरु ये एग्जैक्टली आपको लगभग सेम जो लॉन्गिट्यूड है उसी के आसपास मिलेंगे। तो यहां पर बेसिकली हम जो बात कर रहे हैं महाराष्ट्र और कर्नाटका के जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं उसको लेकर, और यहां पर महाराष्ट्र के अंदर ये दो तीन प्लेस आप ध्यान रखिएगा, ये है आपका कोल्हापुर, आप देख रहे होंगे सोलापुर, ये दोनों महाराष्ट्र के अंदर आते हैं, और नीचे आप देख पाओगे ये है आपका बेलगाम और विजयपुरा। तो ये सारी लोकेशंस आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि इसी से रिलेटेड ये जो पूरा प्रॉब्लम डिस्प्यूट है वो इस पूरे वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो अब हम आते हैं यहां पर अपने वीडियो पर कि एग्जैक्टली यहां पर क्या हुआ है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल, और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं दोस्तों अभी हुआ क्या है, क्यों हम आज के डेट में Mahajan Commission Report को पढ़ रहे हैं, क्योंकि रिसेंटली यहां पर जो कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर हैं बी एस येदियुरप्पा जी, उन्होंने अभी वेडनेसडे को ही कंडेम किया है जो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं महाराष्ट्र के अजीत पवार जी। अजीत पवार जी ने कुछ स्टेटमेंट्स दिया था, उसको लेकर यहां पर खंडन किया गया है कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर के द्वारा। और ये पूरा मामला क्या है, over the dispute, border dispute between both the states. और यहां पर आप देख सकते हो ट्वीट भी किया था कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर के द्वारा। उन्होंने एग्जैक्टली जो अपने ट्वीट में ये लिखा कि I condemn Maharashtra deputy chief minister Ajit Pawar statement, और उनका जो बयान है बेसिकली वो सही नहीं है Mahajan Commission Report को लेकर। और यहां पर मराठी पीपल जो कर्नाटका के अंदर रहते हैं उनको भी हम एज अ कन्नडिगा की तरह ट्रीट करते हैं, तो इस तरह के बयान यहां पर अजीत पवार जी को नहीं देना चाहिए। तो अजीत पवार जी ने एग्जैक्टली यहां पर क्या कहा है, तो बेसिकली उनका यह कहना है कि कर्नाटका के अंदर जो कुछ एरियाज हैं जैसे कि बेलगाम हो गया, ठीक है, इसके अलावा करवार हो गया, निपनी हो गया, इस तरह के जो एरियाज हैं जो कि कर्नाटका में है इस समय, उसको महाराष्ट्र के अंदर शामिल कर देना चाहिए। और यहां पर अजीत पवार ने बेसिकली क्या हुआ कि जो डेथ एनिवर्सरी थी शिवसेना के फाउंडर बाला साहब ठाकरे की, उस दिन इसके बारे में बयान दिया था और उन्होंने कहा कि जो बाला साहब ठाकरे थे उनका भी ये एक तरह का सपना था, ड्रीम था, जो कि हमें अचीव करना चाहिए। तो ये पूरा मामला है क्या, ये जो डिस्प्यूट है ये कैसे स्टार्ट होता है? तो आपको पता होगा कि ब्रिटिशर्स के टाइम पे यहां पर क्या था कि बॉम्बे प्रेसिडेंसी हुआ करती थी। जो बॉम्बे प्रेसिडेंसी थी वहां पर आपको मल्टीलिंगुअल प्रोविंस देखने को मिलेगा, मतलब कि आपको याद होगा गुजरात का भी हिस्सा उसके अंदर आता था। और यहां पर आप देख सकते हो एग्जैक्टली कौन कौन सी प्रेसिडेंसी थी। तो यहां पर 1948 में आजादी के बाद क्या हुआ कि जो बेलगाम की म्युनिसिपालिटी है, बेलगाम आपको मैंने ऑलरेडी दिखाया था मैप में, राइट साइड के मैप में आप देख सकते हो जो प्रेजेंट का कर्नाटका है वो इस तरह का दिखता है। तो यहां पर आप देखेंगे ये है आपका बेलगाम डिस्ट्रिक्ट और यहां पर ये बेलगावी या बेलगाम जो शहर है वो आपको यहां पर मिलेगा। तो जो बेलगाम की म्युनिसिपालिटी थी उनका यह कहना था कि इसके अंदर जो जो तालुकाज में यहां पर मराठी स्पीकिंग पॉपुलेशन है उसको महाराष्ट्र स्टेट के अंदर एक तरह से शामिल कर देना चाहिए, जो बॉम्बे प्रेसिडेंसी है उसके अंदर शामिल कर देना चाहिए। 1948 में ऐसा कहा गया। लेकिन आपको पता है आगे चलकर स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आता है 1956 में, और ये रीऑर्गेनाइजेशन जो पूरे भारत के राज्य हैं उसको किस बेसिस पर किया गया था? ये किया गया था लिंग्विस्टिक बेसिस पर और एडमिनिस्ट्रेटिव लाइंस के ऊपर, मतलब लैंग्वेज और एडमिनिस्ट्रेटिव लाइंस के ऊपर। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वन लैंग्वेज वन स्टेट, ऐसा रिजेक्ट कर दिया गया था, लेकिन सहूलियत को देखते हुए, एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस को देखते हुए यहां पर इसको डिवाइड करने की कोशिश की गई थी। तो उस समय क्या हुआ, 1956 में ये जो कम, ये जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है उसके तहत यहां पर क्या होता है कि जो बेलगाम है और इसके अलावा 10 तालुकाज हैं वो बॉम्बे स्टेट से हटाकर कहां पर आ जाते हैं, मैसूर स्टेट में। ये जो पहले आप देख रहे हो ये मैसूर स्टेट हुआ करता था, तो उसके ऊपर आप जस्ट देखोगे यहां पर बॉम्बे प्रेसिडेंसी हुआ करती थी, बॉम्बे प्रोविंस। तो इसके कुछ राज्य यहां पर ये जो आ, मैंने आपको बताया बेलगाम है ये वाला, ठीक है, एग्जैक्टली मैं इसको हटाकर फिर से ड्रॉ कर देता हूं। ये जो आप देख रहे हो ना यहां पर, ये बेलगाम है। तो ये पहले बॉम्बे प्रेसिडेंसी में आया करता था, तो इसको यहां पर इस एक्ट के थ्रू किसमें ला दिया गया, मैसूर स्टेट के अंदर ला दिया गया, और इसका नाम मैसूर स्टेट से 1973 में चेंज हो जाता है कर्नाटका। तो यहां पर अब प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई कि यहां पर बॉम्बे प्रेसिडेंसी से उसको हटाकर, बॉम्बे स्टेट से हटाकर कहां पर लाया गया, मैसूर स्टेट के अंदर। तो 1957 में जो महाराष्ट्र की सरकार है उन्होंने पूरी तरह से इसको रिजेक्ट कर दिया था। उनका यहां पर यह कहना था, महाराष्ट्र के और जो कई सारे ओपोनेंट्स हैं उनका यह कहना था कि ये जो बॉम्बे स्टेट से हटाकर इसको कर्नाटका स्टेट के अंदर डाला गया है, बेसिकली यहां पर ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि बेलगाम के अंदर ज्यादातर मराठी स्पीकिंग पीपल हैं और ये जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है उसका मेन मकसद ही यही था कि जहां पर ज्यादा 50% से ज्यादा पॉपुलेशन होगी एक पर्टिकुलर लैंग्वेज की, उसको उसी पर्टिकुलर राज्य में रखेंगे। लेकिन उसके बावजूद भी जो बॉम्बे स्टेट है उनका ये कहना था कि उसके बावजूद भी इसको कर्नाटका के अंदर शामिल कर दिया गया, इसलिए ये गलत है, और उन्होंने सेंटर को इसके बारे में प्रोटेस्ट किया। अब इन सब चीजों को देखकर अब आता है Mahajan Commission. तो 1966 में फाइनली जाकर ये Mahajan Commission का गठन किया गया under chief justice Meher Chand Mahajan, और इसीलिए इसका नाम Mahajan Commission पड़ गया। अब एक साल से कम में ही यहां पर जो Mahajan Commission है उन्होंने अपनी रिपोर्ट भी शामिल, रिपोर्ट जो है सबमिट कर दिया। अब इस रिपोर्ट के अंदर क्या कहा गया ये सबसे इंपॉर्टेंट आप ध्यान रखिएगा। Mahajan Commission Report के अंदर ये बोला गया कि अभी प्रेजेंट में जो कर्नाटका के अंदर आप देख रहे हो, ये जो कर्नाटका का है पूरा एरिया बॉर्डर शेयर करता है यहां पर, इसके अंदर कुछ करीब 264 विलेजेस हैं जो कि महाराष्ट्र के अंदर शामिल कर देने चाहिए। जी हां, Mahajan Commission ने कहा कि 264 विलेजेस हैं बॉर्डर पर, जिसको यहां पर किसके अंदर शामिल कर देना चाहिए, महाराष्ट्र के अंदर शामिल कर देना चाहिए। लेकिन जो बेलगाम है और 247 विलेजेस हैं वो कर्नाटका के ही साथ रहेंगे। जी हां, ये जो बेलगाम जिसको लेकर बहुत बड़ा डिस्प्यूट चल रखा है, महाराष्ट्र चाहता है कि जो पूरा बेलगाम है वो इसके अंदर आ जाए, लेकिन ऑब्वियस सी बात है ये अभी के लिए कर्नाटका के अंदर है। तो Mahajan Commission ने बोला कि ये जो बेलगाम है वो इसी के अंदर रहेगा, कर्नाटका के अंदर, लेकिन इसके अलावा यहां पर और 264 विलेजेस हैं बॉर्डर पर, इसको महाराष्ट्र के अंदर ट्रांसफर कर देना चाहिए। लेकिन महाराष्ट्र ने क्या किया, इस रिपोर्ट को इलॉजिकल डिमांड करते हुए यहां पर इसको रिजेक्ट कर दिया। लेकिन कर्नाटका ने दूसरी तरफ इस रिपोर्ट को welcome किया कि यह बात सही है, लेकिन ऑब्वियस सी बात है कन्फ्रंटेशन की वजह से ये जो रिपोर्ट है वो यहां पर फॉर्मली तौर पर लागू नहीं हो पाई थी। तो अभी करंट में क्या पोजीशन है, तो Mahajan Commission का एपिसोड तो 1967 में खत्म हो गया, उसके बाद से लगातार विवाद चलता रहा। महाराष्ट्र का कहना था कि नहीं ये बेलगाम का पूरा जो एरिया है वो हमें भी चाहिए, लेकिन ये कन्फ्रंटेशन चलता रहा। करंट पोजीशन यहां पर क्या है, करंट में महाराष्ट्र अभी भी डिमांड करता है कि 814 विलेजेस जो बॉर्डर पर हैं और इसके साथ साथ जो बेलगाम है वो सभी महाराष्ट्र के अंदर शिफ्ट होना चाहिए, महाराष्ट्र के अंदर आना चाहिए। और उसके बाद से आप जितने भी सरकार देखोगे महाराष्ट्र में जब भी आई हैं उन्होंने लगातार डिमांड किया है, सेंटर से डिमांड किया है कि ये पूरा जो एरिया है वो महाराष्ट्र के अंदर शामिल हो। और 2004 में तो यहां पर क्या हुआ था, जो महाराष्ट्र की सरकार है वो सुप्रीम कोर्ट गई थी अंडर आर्टिकल 131 बी। आपको पता है कि आर्टिकल 131 बी में यह लिखा हुआ है कि जो सुप्रीम कोर्ट है उसके पास ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन होगा किस चीज से रिलेटेड, अगर कोई फाइट होती है सेंटर और राज्य के बीच, अगर स्टेट और स्टेट के बीच में कोई भी प्रॉब्लम्स होता है, मतभेद होता है, तो उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली जाया जा सकता है। और इसी के तहत महाराष्ट्र गवर्नमेंट कहां चली गई, सुप्रीम कोर्ट चली गई। लेकिन आपको तो पता ही है हमेशा की तरह ये केस तो अभी भी लटका ही होगा और ऑब्वियस सी बात है अभी तक इसके ऊपर कोई भी फाइनल जजमेंट नहीं आया है। और फाइनली आपको पता होगा पिछले साल की बात है 2019 में यहां पर महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी सरकार बनी थी तीन पार्टीज के साथ मिलकर। और दिसंबर 2019 में यहां पर क्या किया गया, जो चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे जी थे उन्होंने यहां पर छगन भुजबल और एकनाथ शिंदे जो मिनिस्टर हैं उनको अपॉइंट कर दिया ताकि वो कोऑर्डिनेट कर सकें, देख सकें कि ये जो पूरा प्रपोजल है जो महाराष्ट्र चाहता है कि ये जितने 800 से ज्यादा विलेजेस उसके अंदर आए, उसके ऊपर किस तरह से केस चल रहा है, क्या वो सही से चल रहा है कि नहीं है, उसको जल्दी से शामिल करने की कोशिश की जाए। तो ये अभी जो टेंशन है, जब ये 2019 में अनाउंस किया गया था उस समय भी कई सारे टेंशन देखने को मिले थे। मैंने अभी आपको मैप में दिखाया था, कोल्हापुर, बेलगाम, ये आपस में बॉर्डर के पास ही है, वहां पर बस सर्विसेज चलती थी, उसको भी कैंसिल करना पड़ गया। कर्नाटका के अंदर जो कन्नड़ा कन्नड़ा ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने यहां पर जो ठाकरे हैं, बाल ठाकरे, जो ठाकरे उनके पुतले जलाए, और शिवसेना वर्कर्स ने भी कोल्हापुर के अंदर जो येडियुरप्पा है उनके भी पुतले जलाए। तो इस तरह की चीजें होने लगी। और अभी रिसेंटली मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया कि ये वापस मामला क्यों आया, क्योंकि जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं अजित पवार जी, उन्होंने इसके ऊपर वापस डिमांड किया और इसका रिप्लाई कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर के द्वारा किया गया है। तो आई होप दोस्तों यहां पर सभी कुछ आपको समझ में आ गया होगा कि ये महाजन रिपोर्ट है क्या, प्रॉब्लम्स क्या चल रही हैं, पूरा border dispute क्या है। जाने से पहले मैं दो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं। एक आपको बताना है कि यहां पर जो कावेरी रिवर है वो कौन से राज्य से गुजरती है, कितने राज्य से गुजरती है, क्या आप मुझे बता सकते हो। और दूसरा मेरा क्वेश्चन है, अक्सर आप सुनते होंगे नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में। तो बायोस्फीयर रिजर्व क्या होता है, एक काफी बड़ा एरिया होता है, उसमें कई सारे नेशनल पार्क आते हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आती हैं। तो आपको बताना है कि नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में कौन सा प्रोटेक्टेड एरिया उसके अंदर नहीं आता है, आपको यह बताना है। तो दोनों का आंसर आप ट्राई करिए देने का। मैं जो इसका राइट आंसर है अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, आप टेलीग्राम से इसका राइट आंसर ले सकते हो। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप प्ले कर सकते हैं। अगर आप उनसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हो। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you.